सदर थाना अंतर्गत वीसी स्टेडियम के पास बड़ा हादसा हो गया, जहां बलून सिलेंडर ब्लास्ट में एक बच्चे की मौत हो गई। वहीं दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है।
यह हादसा शाम साढ़े आठ बजे हुआ है। मृतक बच्चे की पहचान शिजान आशिक शेख के रूप में हुई है। वहीं घायलों में अनमद आसिफ शेख और फारिया हबीब शेख है। वहीं बलून विक्रेता सत्येंद्र सिंह मौके से फरार हो गया है। मिली जानकारी के अनुसार बच्चा अपने माता पिता के साथ शॉपिंग के लिए सदर परिसर में गया था। क्रिसमस के मौके पर बच्चा अपने परिजनों के साथ घूमते हुए सदर स्थित वीसीए स्टेडियम स्थित परिसर में पहुंचे। इसी दौरान चर्च के सामने स्थित गैस बलून वाला खड़ा था। इसी दौरान अचानक सिलेंडर में ब्लास्ट हो गया। ब्लास्ट होते ही सिलेंडर हवा में उड़ा और नीचे मृतक बच्चे के सिर पर आकर गिर गया। इस हादसे में मौके पर ही बच्चे की मौत हो गई। वहीं दो अन्य भी घायल हो गए।
अ, कल रात साढ़े आठ रात में साढ़े आठ बजे के करीब बिशप घाट कॉटन ग्राउंड है, वहाँ पे एक फैमिली <clears throat> शॉपिंग के लिए गई थी। शॉपिंग करते वक्त रोड के दूसरे कॉर्नर पे एक फुगे वाला था <clears throat> जो बलून सिलेंडर से फुगा कर बेच रहा था। उसके सिलेंडर का ब्लास्ट हो गया और वो सिलेंडर उड़ के वो बच्चे को और उसके दो मौसियाँ हैं वो जख्मी हो गई। उसमें जो बच्चा है जो चार साल का है उसका नाम शाही शाहीन आसिफ अली है। वो बच्चा ब्रॉड डेथ हो गया। मेयो हॉस्पिटल में लेके गए तब उसको डॉक्टरों ने ब्रॉड डेथ घोषित कर दिया और उसकी दो मौसियाँ हैं वो अभी ज़ख्मी है, उनका इलाज चालू है। और हमने अभी प्राथमिक चौकसी करके गुना दाखिल कर दिया है और आरोपी का शोध चालू है।
हादसे के बाद वहां हड़कंप मच गया। तुरंत बच्चे और दोनों घायलों को इलाज के लिए मेयो अस्पताल ले जाया गया, जहां ज्यादा खून बह जाने के कारण बच्चे को डॉक्टर ने मृत घोषित कर दिया। वहीं घायलों का इलाज जारी है। हादसे के बाद बलून वाला मौके से फरार हो गया है। पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू कर दी है। वहीं हादसे को लेकर नागरिकों ने बलून सिलेंडर पर रोक लगाने की मांग की है। इसी के साथ सरकार से मुआवजे की भी मांग परिजनों द्वारा की गई है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पांसे की रिपोर्ट।